हेलो जी, सत श्री अकाल, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है कुलविंदर और आज हम बात करने वाले हैं इंटरनेशनल आईफोन्स के बारे में। देखिए, हम में से बहुत सारे लोग जो हैं वो इंटरनेशनल iphone ख़रीदना पसंद करते हैं क्योंकि सबसे बड़ा जो रीज़न है जो मैंने देखा है वो है प्राइस। इंडिया के अंदर क्या है कि लोग जो है ना प्राइस कॉन्शियस हैं बहुत ज़्यादा, मतलब कि ज़्यादा प्राइस उनको अच्छा नहीं लगता, इसकी वजह से वो थोड़ा सस्ता फ़ोन ख़रीदना पसंद करते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें कि iphone 13 Pro जो है वो इंडियन प्राइस क्या है, वो इंडियन प्राइस है एक लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये इसका प्राइस है। और अगर हम इंटरनेशनल की बात करें जो कि हमारे यहाँ पर मिल रहा है, मैंने दो तीन दुकानों से कंफर्म किया है कि क्या प्राइस इंडिया के अंदर चल रहा है, तो तकरीबन इंटरनेशनल प्राइस फ़ोन जो है वो अप्रॉक्सीमेटली 85 से 87,000 के करीब आपको मिल जाता है। एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला वेरिएंट जो है iphone 13 Pro। तो अगर हम दोनों के प्राइस में कंपैरिजन करें तो तकरीबन तकरीबन 35,000 रुपीज़ का डिफरेंस आता है। लोग अपने पैसे बचाने के लिए इंटरनेशनल iphone ख़रीद लेते हैं, पर इसके साथ बहुत बड़े रिस्क भी जुड़े होते हैं जो कि आपको पहले पता होना ही चाहिए जब आप ख़रीदने वाले होते हैं। तो आज इस video के अंदर यही बात करेंगे कि अगर आप इंटरनेशनल iphone ख़रीदते हो तो उसके अंदर आपको क्या-क्या रिस्क जुड़े हो सकते हैं जो कि आपको पहले पता होना चाहिए। सबसे पहला रिस्क तो ये है कि ये विदाउट बिल होते हैं, इसका आपको बिल नहीं मिलता है। अगर आप शॉपकीपर से मांगेंगे कि हमें बिल चाहिए तो वो बिल नहीं देगा, क्योंकि उसकी परचेज़ ही नहीं है तो आपको वो कैसे बिल दे सकता है। अगर आपके पास बिल नहीं है तो इसका सबसे बड़ा नुकसान आपको ये होता है, अगर आप सर्विस सेंटर जाते हैं, कल को आपको फ़ोन के अंदर कोई प्रॉब्लम आ गई, दिक्कत आ गई, आप सर्विस सेंटर जाते हो तो सर्विस सेंटर वाले आपसे पहले बिल मांगेंगे। उनका भी कहना बिल्कुल ठीक है, क्योंकि हो सकता है कि आप अगर किसी और का फ़ोन उठाकर सर्विस सेंटर में दे दो और वो रिप्लेस करके दे दें और बेचारा जिसका फ़ोन है वो बेचारा लड़ता रहे। इसलिए सर्विस सेंटर जो है वो बिल मांगते हैं इंटरनेशनल iphone के लिए, क्योंकि क्या होता है कि फ़ोन के अंदर एक एप्पल की आईडी लगी होती है जो कि सिर्फ और सिर्फ जो है जो ऑनर होता है फ़ोन का वही खोल सकता है। अगर आपके पास बिल नहीं होगा तो सर्विस सेंटर आपको वारंटी नहीं देंगे। दूसरा रिस्क आता है जीएसटी क्लेम। बहुत सारे लोग जो हैं वो फर्म के नाम से बिल ले लेते हैं जिसमें उनको 18% का जो जीएसटी उन्होंने भरा होता है वो उसको क्लेम कर लेते हैं, पर जो इंटरनेशनल फ़ोन होते हैं उसके साथ आपको बिल नहीं मिलेगा, जिसकी वजह से आप अपना जीएसटी क्लेम नहीं कर पाएंगे। कल को आप किसी कंपनी में जॉब करते हैं तो वहाँ पर से भी बहुत सारे लोगों को जो मतलब कि फ़ोन का प्राइस होता है उसका जो पेमेंट होता है वो कंपनीज कर देती हैं, तो उसके लिए भी आपको बिल नहीं मिलेगा। इसलिए जो है अगर आप ख़रीदने वाले हैं इंटरनेशनल iphone तो आपको ये चीज़ दिमाग में ज़रूर रखनी चाहिए। तीसरे नंबर पर आता है आईक्लाउड लॉक। बहुत सारे लोग जो हैं वो अपना एप्पल आईडी और पासवर्ड भूल जाते हैं, जिसके रिगार्डिंग मैंने एक वीडियो भी बनाई थी जिससे आप अपना एप्पल आईडी और पासवर्ड चेंज कर सकते हैं।
तकरीबन इस video के ऊपर साढ़े तीन लाख के करीब व्यूज़ हैं, मतलब कि हम में से बहुत सारे लोग जो हैं वो एप्पल आईडी और पासवर्ड भूल जाते हैं। इन केस अगर आप अपने iphone को रीसेट मारते हैं तो रीसेट मारने के बाद फ़ोन कभी-कभी एक्टिवेशन लॉक पे आ जाता है। एक्टिवेशन लॉक क्या होता है? वहाँ पर आपसे आईडी और पासवर्ड पूछा जाता है ताकि आपका फ़ोन किसी गलत हाथों में ना चला जाए। कहीं आपका फ़ोन गुम हो जाता है तो अगर वो आदमी इसको रीसेट मारने की कोशिश करेगा या फिर सॉफ्टवेयर करने की कोशिश करेगा तो उससे एप्पल आईडी और पासवर्ड पूछा जाएगा। तो ये एप्पल आईडी और पासवर्ड जो है आपकी सिक्योरिटी होता है। इन केस अगर आप internationaliphone के अंदर अपना एप्पल आईडी और पासवर्ड भूल जाते हैं और फ़ोन एक्टिवेशन लॉक पे आ जाता है तो आपका जो फ़ोन है वो मिट्टी हो जाएगा, मतलब कि आपका फ़ोन खुल नहीं पाएगा कभी भी। क्योंकि कस्टमर केयर से भी अगर आप कांटेक्ट करते हैं तो वो भी आपसे एंड ऑफ द टाइम आपसे बिल मांगते हैं कि आप अपना परचेज प्रूफ दीजिए तभी हम इस iphone को खोल सकते हैं। मतलब कि अगर आपका आईक्लाउड लॉक लग भी जाता है तब भी आप खुलवा सकते हैं अगर आपके पास बिल है। अगर आपके iphone के अंदर लॉक लग गया है तो आप कस्टमर केयर से टोल फ्री नंबर पे कॉल करके अपना iphone खुलवा सकते हैं। तकरीबन सेवन डेज़ लगते हैं जिसके अंदर आपका iphone जो है वो खुल जाता है। फिर आते हैं जी ब्लैक लिस्टेड iphone. बहुत सारे लोगों को इसका मतलब भी पता नहीं होता कि ब्लैक लिस्टेड iphone क्या होता है। ब्लैक लिस्टेड iphone जो होते हैं बेसिकली यूएस और Canada के अंदर मिलते हैं। वहाँ पर जितने भी स्टूडेंट्स जाते हैं या फिर कोई लोग जाते हैं वहाँ पर बड़ी आसानी से iphone मिल जाता है। तकरीबन आपको मंथली एक छोटी सी ईएमआई पे करनी होती है जिससे आप iphone भी यूज़ कर सकते हैं और वहाँ का करियर भी यूज़ कर सकते हैं, जिसकी वजह से इसकी इंश्योरेंस भी की जाती है। जो उसकी करियर की कंपनी होती है जैसे कि AT&T हो गया, रॉजर हो गया, ये इसकी इंश्योरेंस भी करती हैं। तो बहुत सारे लोग जो होते हैं कि बहुत ही चालाक होते हैं, वो जब इंडिया आते हैं तो वो फ़ोन को साथ में ले आते हैं और यहाँ पर किसी ना किसी दोस्त को बेच जाते हैं और वो आगे किसी और को बेच देता है, दुकानदार को बेच देता है, फिर फ़ोन आपके पास आ जाता है। तो ये फ़ोन के अंदर होता क्या है कि ये फ़ोन ना इंश्योर्ड होते हैं यूएस और Canada के अंदर, और वहाँ पर ये लोग जाते हैं जिन्होंने ओरिजिनली फ़ोन ख़रीदा होता है, ये जाते हैं करियर के पास और बोलते हैं कि मेरा फ़ोन तो चोरी हो गया है, तो वो उनको नया फ़ोन दे देते हैं। पर जो पुराना फ़ोन जो इंडिया के अंदर अब चल रहा है उसको वो ब्लैक लिस्टेड कर देते हैं। ब्लैक लिस्टेड का मतलब क्या होता है कि ये जो है ये फ़ोन चोरी का हो गया है और ये iphone कभी ना कभी लॉक हो सकते हैं। जब आप इसको रीसेट मारेंगे, इन केस आपने कभी किसी को फ़ोन बेचा और आप iphone को रीसेट मारते हैं तो हो सकता है कि ये फ़ोन लॉक हो जाए, उसके बाद चले ना और आपके सारे पैसे वेस्ट हो जाएं। इसलिए आपको ये भी ध्यान के अंदर रखना चाहिए कि आपको जो है ब्लैक लिस्टेड iphone ख़रीदना नहीं है। और मैंने कभी-कभी ये भी देखा है कि बहुत सारे लोग जो है internationaliphone यूज़ करते हैं उनको कहीं ना कहीं नेटवर्क की प्रॉब्लम बहुत आती है, उनकी कॉल फेल्ड बहुत होती है, उनकी कॉल ड्रॉप बहुत होती है। तो ये कारण ना मैंने देखा है कि internationaliphone के अंदर बहुत ज़्यादा आता है, क्योंकि देखिए कोई भी कंपनी जो है उस कंट्री के अकॉर्डिंगली जो है वो फ़ोन को बिल्ड करती है।
जैसे कि आप देखेंगे कि Dubai के अंदर जो है वो फेस टाइम वगैरह नहीं चलता है, वहाँ के फ़ोन अलग होते हैं, इंडिया के फ़ोन अलग होते हैं। इंडिया के अंदर जो है वो करियर ऑप्शंस अलग हैं, जैसे कि एयरटेल है, जैसे कि जियो है, अलग-अलग बैंडविड्थ पे ये चलते हैं। जबकि अगर आप जापान में देखेंगे वहाँ पर अलग है। तो मेरे हिसाब से अगर जो इंडियन फ़ोन्स होते हैं वो ज़्यादा कॉल रिसीविंग अच्छी है उनकी और उनके अंदर कॉल ड्रॉप वगैरह नहीं होते हैं। तो अगर आप अपने पैसे नहीं बचाना चाहते, अगर आपको लगता है कि नहीं यार मेरे लिए इतने पैसे मैटर नहीं करते, तो आप इंडियन iphone ही ख़रीदें, क्योंकि इंडियन iphone के अंदर आपको कोई भी रिस्क नहीं है। आपको इसका जीएसटी बिल भी मिलेगा, आपको सर्विस सेंटर से वारंटी भी मिल जाएगी। इन केस आपका अगर iphone कभी आई क्लाउड पर लॉक हो जाता है तो आप कस्टमर केयर से बात करके इसको ओपन भी करवा सकते हैं और आपके मन के अंदर ये भी बिल्कुल कभी डर नहीं रहेगा कि ये फ़ोन जो है कहीं चोरी का तो नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं इसके अंदर फंस जाते हैं, वो सस्ते के चक्कर में फ़ोन ख़रीद लेते हैं, कभी-कभी वो फ़ोन चोरी का होता है जिसकी वजह से उनको जेल थाने के अंदर अपना टाइम बर्बाद करना पड़ता है। तो ये आप देख सकते हैं कि आपको हमेशा हमेशा जो है वो बड़े ही ध्यान से iphone ख़रीदना है ताकि आपको कहीं कल को कोई दिक्कत ना हो जाए। और कैसा लगा दोस्तों आपको ये video? अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेशनल लगा हो तो आप मेरे video को जाते जाते लाइक ज़रूर करिएगा और शेयर कीजिएगा उनके साथ जिनको iphone लेना है, जिनको कन्फ्यूज़न है कि उनको iphone इंटरनेशनल लेना चाहिए या इंडियन लेना चाहिए और क्या-क्या रिस्क हैं इसके बारे में। तो इस video के अंदर मैंने आपको सभी बता दिए हैं। Thank you very much to watch this video. मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए take care, bye bye, be safe.